कहते हैं चार महिलाएं कुएं में पानी भरकर अपने घर की तरफ लौट रही थी, गांव की तरफ। चारों महिलाओं के सिर पर बड़े बड़े घड़े पानी के रखे हुए थे और चारों ही आपस में बतिया रही थी। इतने में ही एक महिला ने कहा, अरे सुनो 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 सुनो, मेरा बेटा बड़ा पहलवान है। क्या है? मेरा बेटा बड़ा पहलवान है। अरे चारों तरफ कुश्तियां लड़ता है, गोल्ड मेडल जीत कर लाता है। अरे आजकल तो टीवी में भी उसके नाम आ रहे हैं और उसको बड़े बड़े पुरस्कार मिल रहे हैं। मेरा बेटा बड़ा पहलवान, अखबारों में रोज उसकी खबरें आती रहती है। और इतने में उसने कहा, देखो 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 देखो, वो सामने से आ रहा मेरा पहलवान बेटा। और तब वो 180 किलो का पहलवान बेटा उसका उधर से गुजरता है। मां कहती है, बेटा सुन रे, अरे मैं थक गई, ये पानी का घड़ा ले घर पर लेकर चल जा। बेटा कहता है, मां तुमको कितनी बार कह दिया एक नौकर रख लो, ये अब मेरा नाम अखबारों में आता है और कल मैं ये मटका लेकर गांव में चलूंगा, मेरी कौड़ी की इज्जत रहेगी, मैं नहीं उठाता तुम्हारा ये मटका वटका। और ये कहते हुए पहलवान खिसक गया, वो खिसक गया और मां चेहरा झुकाकर चलने लग गई। तभी दूसरी महिला बतियाने लगी, तेरा बेटा तो पहलवान है, देखा मेरा बेटा तो बड़ा धनवान है, मुंबई में आजकल बड़े उसके नाम चलते हैं, बड़ा बिल्डर्स बन गया है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बना रहा है, बड़ी बड़ी जमीनें खरीद रहा है। अरे आजकल तो उसको बड़े बड़े समारोह में मुख्य अतिथि बनाकर बुलाया जाता है। अब तो वो फ्लाइट में चढ़ता है, अब वो गांव में भी आता है ना, अरे देखो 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 देखो, सामने वो जो गाड़ी आ रही है ना, मेरा ही बेटा उसमें आ रहा है। और तभी बेटा निकलता है गाड़ी में से, मामा कैसे हो माम? कुछ नहीं बेटा, ले बेटा ले, रुक रुक रुक, ले बेटा एक काम करना, ये पानी का घड़ा। ओहो मामा आपको पता है ना मैं अब कौन हूं, है पता है ना आपको, है गांव में मेरी क्या इज्जत रहेगी? आपको कितनी बार कह दिया दो स्टाफ रख लो, पैसा मैं भेज दूंगा, हर समय आप तो बस कंजूस है, मुझसे ये सब नहीं होता। वो भी खिसक गया, दोनों के चेहरे लटक गए। अब बारी थी तीसरी महिला की। उसने कहा, है तुम्हारा बेटा एक का पहलवान है, एक का क्या है, धनवान है। और तभी तीसरी महिला जो साथ चले, उसने कहा, मेरा बेटा बड़ा विद्वान है, आजकल बड़ी बड़ी कथाएं करता है, बड़ा प्रोफेसर बना हुआ है, हजारों लोग उसको सुनने के लिए आते हैं, उसका नाम चलता है, अखबारों में आता है ना, टीवी में आता है ना उसका, रोज नहीं देखते तुम लोग? अरे मेरे बेटे के बड़े चर्चे चल रहे हैं आजकल, बड़ा विद्वान है। और ये कहना था कि संयोग से उसका भी आना हो गया। और वो ज्ञानी बेटा पास से गुजरा, मम्मी प्रणाम मम्मी। बेटा लेना घड़ा ले ले, थक गई। ओफो, मेरे दिमाग में इतना ज्ञान है, उस ज्ञान के ऊपर ये घड़ा कहां से रखूंगा, मुझसे नहीं होगा। और वो भी खिसक गया। तीनों बच्चे निकल गए, तीनों के चेहरे लटके हुए थे। लेकिन चौथी महिला बेचारी चुपचाप चल रही थी, क्योंकि उसका बेटा न तो धनवान था, न पहलवान था, न विद्वान था, वो तो चुपचाप चल रही थी। और तभी उसका भोला भाला बेटा गांव में से निकल कर आया और आते ही मम्मी के पांव छुए और छूते कहा, मम्मा आपको कितनी बार मैंने मना किया है, अब ये आप बूढ़े होने आ रहे हो, इतना बड़ा बड़ा पानी का घड़ा क्यों उठाते हो, लो मुझे दो। मम्मा ने कहा नहीं बेटा मैं ले, मम्मा। और ये कहते उसने मम्मी के हाथ से घड़ा छीना अपने सिर पर लिया और लेकर झटपट आके रवाना हो गया। पीछे एक बूढ़ी महिला चल रही थी। कौन चल रही थी? बूढ़ी महिला चल रही थी। उसने चारों महिलाओं को अपनी तरफ घुमाया और घुमा के कहा, भाई देखो सुनो, अब मैं तुम्हें बता देती हूँ, तेरा बेटा तो विद्वान है, तेरा बेटा पहलवान है, तेरा बेटा धनवान है, पर सबसे ज़्यादा किस्मत वाली तो ये महिला है, भोला भाला बेटे वाली, क्योंकि इसका बेटा संस्कारवान है। क्या है? क्या है? मुंह से बोल लो, क्या है? विद्वान से भी बड़ा, पहलवान से भी बड़ा, धनवान से भी बड़ा दुनिया में कौन होता है? संस्कारवान। अपने बच्चों में अगर संस्कारों का बीजारोपण करना है तो पहला बीजारोपण, आओ शुरू करते हैं बच्चों में संस्कारों का बीजारोपण करने के लिए। और पहला संस्कारों का बीजारोपण मैं आप लोगों से कहूंगा, बच्चों में पहली आदत डालिए विनम्रता का संस्कार। कौन सा संस्कार? कान, कायदा, आदर, अदब और विनम्रता का संस्कार। मुझसे बोल लो, कौन सा संस्कार? विनम्रता का संस्कार। बच्चों को ये बात जरूर बताएं कि बेटा घर में जो बड़े हैं ना, उनको पांव छू के प्रणाम करना चाहिए, ठीक है ना? क्या समझे? बच्चों को ये सीख जरूर दें और इसके लिए आप उन्हें न सिखाएं, अपितु तो आप अपने सास ससुर या मम्मी पापा को सुबह रोज पांव छू के प्रणाम कीजिए। तय मानकर चलिए, वो खुद देखेंगे और आज नहीं तो कल आपको भी प्रणाम करना शुरू कर देंगे। आपने देखा होगा घर में जब नई नई बहू आती है तब वो रोज सासू माँ के पाँव छूती है ना, पर साल भर के बाद आधे घर में परंपरा बंद हो जाती है और 2 साल के बाद लगभग 2-4 घर होते हैं जहां पर बहुएं सासू माँ का पांव छूती है, बाकी खड़ी हुई किचन में चली गई। आपने कभी सोचा कि ऐसा क्यों होता है? कभी सोचा? कोई है जिसके घर में पत्नी भी और माँ भी हो? कौन है? हाथ खड़ा करो। ये आगे सब कंवारों की टीम बैठी है, है? सारे कंवारे। अच्छी बात है, हमारे प्रवचन में अगर इतने सारे कंवारे हैं तो। हाँ भाई साहब खड़े होइए तो। आपके घर में कौन कौन है?
माता जी है, पत्नी है, बच्चे हैं,
हाँ, तो बच्चे हैं ना, तो आपकी धर्मपत्नी अपनी मम्मी जी को रोज पाँव छू के प्रणाम करती है? ईमानदारी से बोलना।
करती है, मैं भी करता हूँ रोज, बिल्कुल पाँच
और आप रोज पाँव छू के करते हैं? बिल्कुल, ताली बजा के अभिनंदन कीजिए। मुझे लगता है 12 साल पहले आपने हमारे प्रवचन सुने हुए हैं ना?
सुने बाबा जी, तभी तभी से चालू किया था।
हैं? हाँ, ये तो मैं समझ गया, नहीं तो चालू होने वाले थे ही नहीं। कहीं ना कहीं हमारा रोल जरूर रहा है इसमें, है?
बिल्कुल
अच्छी बात है, ताली बजाइए, अभिनंदन कीजिए। वो इसलिए पत्नी आपकी कर रही है क्योंकि आप भी रोज कर रहे हैं। अच्छा एक बात बताओ, वापस खड़ो, अगर आप करना बंद कर देंगे तो?
वो बच्चा छोटा मेरा पोता है 1 साल का, वो भी करता है, पूरा सो के करता है वो।
हाँ, पूरा सो के करता है। आपने कभी सोचा वो क्यों करता है?
उसको तो जो अपन कहते हैं वो सीखता है,
हाँ, जो आप कहते हैं नहीं, जो आप करते हैं वो करता है।
कर वो करता है।
आप अपने मम्मा को करते हैं तो वो भी करता है। पहला संस्कार, बैठिए, पहला संस्कार अपने बच्चों में जरूर डालिए और वह है विनम्रता का संस्कार। बच्चों को सिखाओ, बेटा घर में अगर चाचा जी आए ना, उनके आदर अदब कान कायदे का ध्यान रखा जाए, पाँव छू के उनको प्रणाम किया जाए। आजकल एक बड़ी बीमारी हो गई है, सबके घरों की बीमारी। जैसे घर में चाचा जी, ताऊ जी या कोई पड़ोसी आएंगे ना, अब आप देखो बच्चे क्या करेंगे, बताओ? रूम में जाके सीधे बेडरूम में तीनों बच्चे, दोनों पोतियां भी और पोता भी, तीनों कहां चले जाएंगे? रूम में। अब वो रूम में क्या कर रहे हैं आपको पता है? कोई मोबाइल लेकर बैठा है, क्या लेकर बैठा है? कोई बोलो, कोई मोबाइल लेकर बैठा है, कोई कुछ लेकर बैठा है, कोई कुछ लेकर बैठा है। सारे बच्चे रूम में जाकर बैठ जाएंगे और फिर आप आवाज देंगे, मुन्ना सुनो, चाचा जी आए हैं, बाहर आओ। वो बाहर आएगा, बेटा प्रणाम करो। एक तो आजकल रिमोट से प्रणाम करते हैं, मालूम है ना आपको, यूं हाफ कट, वो पांव छूना करना, गोडा वोडा, ये सब तो जमाना गया। 5 सेकंड खड़ा रहेगा बच्चा, अब क्या करेगा? ट्यूं घूमा शू अंदर। मतलब बड़ों के बीच बैठना भी। और फिर आप आवाज देंगे, अरे किधर गया, क्या है मम्मी? व्यावहारिक ज्ञान जरूर दीजिए उन्हें। भले ही वो नाराज हो रहे हैं तब भी जबरदस्ती बड़ों के बीच बैठने की आदत जरूर डालिए। अगर घर में कोई मेहमान आए हैं तो बच्चों को बेटा बाहर बैठो, रूम में नहीं बैठते, और बाहर बैठकर उन्हें जीवन का ज्ञान, बड़ों के बीच बैठकर जीने की कला उनको सीखने का अनुरोध कीजिए। मैंने कहा पहला अनुरोध विनम्रता का संस्कार, उन्हें इस बात का बोध कराइए बेटा जब बड़े नीचे बैठे हो तो क्या करना चाहिए। अगर आपकी सासू माँ या आपकी मम्मी जी ज़मीन पे बैठ के सामाई कर रही है और आपकी बेटी अगर कुर्सी पे बैठ के खाना खा रही है, मत घबराइए उसे कहने में, बेटा गलत बात, नीचे बैठो, मम्मी जी नीचे बैठे हैं ना। समझ रहे हैं मेरी बात? समझ रहे हैं? ये आदर अदब और विनम्रता का संस्कार जरूर दीजिए ताकि चार लोगों के बीच आपकी इज्जत बनी रहे। हम एक अमीर घर में थे, बड़ा ज्वेलर्स है देश के, हम उनके घर में थे। उन्होंने वहाँ 100-200 लोगों को बुला भी रखा था और मैंने बात ही बात में पूछा, आपका पोता नहीं है? कहा <laughs> वो ऊपर है। उन्होंने आवाज़ दी, अरे ऊपर से उसको बुला। वो नीचे आया और आकर के वहीं पर सामने एक सोफ़ा पड़ा था। हम सभी लोग करीबन 150 लोग, उसके दादाजी भी जमीन पे बैठे थे, मम्मी पापा भी जमीन पे बैठे थे, हम महाराज साहब भी जमीन पे बैठे थे। और वो आया और सामने कोने में एक सोफा पड़ा था, आकर धम से उस पर बैठ गया यूं। अब वो दादा उसको बार बार ऐसा लगा, मतलब नीचे आ। वो बेटा देखे ही नहीं, यूं बैठा है बस आराम से। आखिर मुझे ही कहना पड़ा, बेटा दादाजी कह रहे हैं कि सभी लोगों के साथ जमीन पे आके बैठो। तब वो उतर करके जमीन पे आया। बच्चों में विनम्रता का संस्कार, आदर अदब का संस्कार जरूर दीजिए। उन्हें ये बात जरूर बताओ कि बेटा बड़े जब बोलो बोलो नीचे बैठे हों तो आप ऊपर नहीं बैठते, बड़ों के बराबर भी नहीं बैठते और कम से कम बड़ों से ऊपर तो कभी नहीं बैठते। उन्हें इस बात का बोध दो, बेटा जमीन पर बैठो। हाँ, उनमें ये भी आदत डालो कि बेटा सुबह जल्दी जगने की आदत डालो। अगर जब बच्चा 5 साल का है ना, 3, 4, 5 साल का, तब भी सावधान हो जाइए। अगर 8-8, 9-9 बजे तक आप ये सोचकर उसको बिस्तर में रखते हैं चलो वो सोया मैं आराम से काम कर लो, नहीं, आप तो काम कर रहे हैं पर उसके भविष्य को हराम कर रहे हैं। बच्चे को सुबह जल्दी जगने की आदत डालिए। मेरे भाई, सुबह 4 बजे तक जगना बहुत सरल है।
क्या कहा मैंने? बोल लो। आजकल के बच्चों के लिए सुबह 4 बजे तक जगना सरल है, पर सुबह 4 बजे जगना बहुत मुश्किल हो रहा है। 4 बजे तक तो वो जग सकते हैं, पर सुबह 4 बजे जगना हो तो वो ठंडे पड़ जाएंगे। बच्चों को ये आदत डालो बेटा, विनम्रता का संस्कार, प्रणाम का संस्कार जरूर डालिए। इस बात के लिए सावधान रहिए, जब भी आप भी अपने बड़ों को कभी भी प्रणाम करें तो जब भी प्रणाम करें घुटने टिकाकर, हाथ जोड़कर, शीश नमाकर उन्हें प्रणाम कीजिए। खड़े खड़े हाफ कट से प्रणाम मत कीजिए। दुनिया में 3 लोगों को पंचांग प्रणाम किया जाता है। नंबर 1 ईश्वर, जब भी भगवान के शरण में जाओ घुटने टिका के प्रणाम करो। नंबर 2, जब भी गुरुजनों के पास जाओ घुटने टिका के प्रणाम करो। और नंबर 3, जब भी अपने माता पिता को प्रणाम करो तो घुटने टिका के प्रणाम करो। याद रखना, जो व्यक्ति सुबह उठकर अपने माँ बाप के सामने घुटने टिका देता है, उस व्यक्ति को जिंदगी में किसी के सामने घुटने टिकाने की जरूरत नहीं पड़ती है। घुटने टिका के प्रणाम करो।